Hello hello welcome to the video. देखो, कई बार हमें कंफ्यूजन होता है कि हमें BDS करना चाहिए या फिर हमें BSc Nursing करना चाहिए AIIMS से। तो आपको इसी वीडियो में हम यही बताने वाले हैं। हमने ये छोटी सी प्रेजेंटेशन बनाई है यहाँ पर जो कि कवर करेगी इस टॉपिक को। देखो, आपको मैं बताता हूँ ये जो प्रेजेंटेशन है इसके बारे में। तो इस तरीके से प्रेजेंटेशन है, आपको एक एक करके मैं एक्सप्लेन करूँगा ये प्रेजेंटेशन के बारे में। जो AIIMS है वो बेस्ट प्लेस है नर्सिंग करने के लिए इंडिया में। आप देख सकते हैं कि जो AIIMS है वो one of the top college में आता है हमारे इंडिया के मेडिकल कॉलेज में। तो आप AIIMS से अगर नर्सिंग करते हैं तो बहुत ही बढ़िया आपके लिए ऑप्शन रहेगा। अब आपको बताता हूँ इसमें क्या क्या एडवांटेजेस है। आपको जो सैलरी मिलती है AIIMS से नर्सिंग करने के बाद वो रेंज करती है sixty to seventy thousand per month. और यहाँ पर आपको दूसरी जो बात देखने मिलती है वो है गुड एकेडमिक्स। गुड एकेडमिक्स का मतलब क्या होता है कि मतलब वहाँ पर जो टीचर्स है AIIMS में जो टीचर्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, उनका जो क्लिनिकल एक्सपोजर होता है वहाँ पर जो नंबर ऑफ़ केसेस आते हैं काफ़ी ज़्यादा आते हैं। इसके अलावा आपको एक और जो बात है आपको ध्यान में रखनी कि opportunity to crack MSc entrance exam. इसका मतलब क्या होता है, जो आने वाली एंट्रेंस एग्जाम है आपको जो बीएससी के बाद जब आप एमएससी करने जाते हैं तो वहाँ पर जो एमएससी की जो एंट्रेंस एग्जाम होती है वो क्रैक करने के लिए आपकी बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आप AIIMS से नर्सिंग करते हैं तो। बिकॉज वहाँ पर AIIMS के AIIMS में जो आपको पढ़ाया जाता है चार पाँच साल में वो बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाया जाता है और जो AIIMS की जो एंट्रेंस एग्जाम होती है वो आप इजीली क्रैक कर लेंगे अगर आप AIIMS से ही नर्सिंग करते हैं तो। तो एमएससी एंट्रेंस एग्जाम आप आराम से क्रैक कर लेंगे अगर आप AIIMS से नर्सिंग करते हैं तो। इसके अलावा आपको बता दूँ कि जो डायरेक्टली जो एग्ज़ाम्स होती है, जो गवर्नमेंट एग्जाम्स होती है जिसमें कि आप आपकी जो जॉब लगती है तो वो जो पॉसिबिलिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है अगर आप AIIMS से नर्सिंग करते हैं तो। तो AIIMS से नर्सिंग करने के सारे फ़ायदे हैं। इसके अलावा जो ड्यूटी आवर्स है वो भी यहाँ पर लिमिटेड है। ऐसा नहीं आपके ऐसा नहीं कि आपके twelve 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 hours आपसे ड्यूटी कराएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वहाँ पर सिक्स आवर्स बिल्कुल फिक्स्ड है कि सिक्स आवर ड्यूटी होगी, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें नर्सिंग प्रोफेशन की, एक जनरल बात करें तो nursing profession as a growing profession है एज़ कंपेयर टू BDS। अगर आप BDS की बात करेंगे तो अभी एक तरीके से आप बोल सकते हैं उसका डाउनफॉल चल रहा है, बिकॉज वहाँ पर काफ़ी सारे जो डॉक्टर्स हैं अभी भी अनएम्प्लॉयड बैठे हैं और काफ़ी सारे यहाँ पर जो गवर्नमेंट वैकेंसीज है काफ़ी कम आ रही है वहाँ पर। अगर मैं आपको BDS की बात बताऊँ तो यहाँ पर अनक्वालिफाइड डेंटिस्ट भी बहुत सारे होते हैं जिन्होंने एक्चुअली में कोई भी डिग्री करी नहीं होती और वो वहाँ पर काम कर रहे होते हैं एज ए डेंटिस्ट। तो इसके कारण क्या होता है, जो BDS डॉक्टर्स होते हैं उनकी वैल्यू काफ़ी कम हो जाती है। इसके अलावा आपको बता दूं कि गवर्नमेंट की जो अपॉर्चुनिटीज़ है काफ़ी लिमिटेड होती आ रही है। BDS डॉक्टर्स के लिए आपको बता दूं कि जो लास्ट की जो वैकेंसीज आती है काफ़ी कम आती है गवर्नमेंट में और BDS जो डॉक्टर्स होते हैं उनकी वैकेंसीज काफ़ी कम आती है। जो पोस्ट ग्रेजुएशन के जो पोस्ट ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन की जो सीट्स होती है, जो पीजी की जो सीट्स सीट्स होती है BDS की, वो बहुत ही कम होती है as compare to nursing. Nursing में क्या होता है कि काफ़ी सारी सीट्स होती है। अगर आपको आगे पढ़ाई करनी है बीएससी के बाद तो आप लोग काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर सीट्स ज़्यादा होती है। बट अगर BDS की आप बात करें तो बहुत ही कम सीट्स होती है और कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा होता है यहाँ पर। इसके अलावा आपको बात करूँ कि यहाँ पर जो सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है सैलरी में, अगर आप नर्सिंग करते हो या BDS करते हो तो सैलरी आपको सिमिलर ही मिलती है। आपका एक्सपीरियंस पर डिपेंड करता है कि आपको कितनी सैलरी मिलेगी, बट अगर आप स्टार्टिंग की बात करें तो सिमिलर सैलरी आपको देखने मिलती है। Salary of nursing and salary of BDS are similar.
आपको बता दूं कि यहाँ पर जो वर्कलोड होता है वो ऑलमोस्ट डबल होता है नर्स से। यहाँ पर जो डेंटल जो डॉक्टर होते हैं, जो डेंटल सर्जन होते हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा काम करना पड़ता है सेम सैलरी पर। तो आपको बता दूं कि यहाँ पर ये जो वर्कलोड है ये भी काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आपको अगर मैं सजेस्ट करूं कि आपको एक नॉर्मल कॉलेज से BDS करना चाहिए या फिर आपको AIIMS से नर्सिंग करना चाहिए, तो बिल्कुल AIIMS से नर्सिंग करना आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। और आपको इसके रिगार्डिंग अगर और जानना है तो आपको बता दूं कि आप जो है एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। एक्सपर्ट कौन होते हैं? जो कि वो काम कर चुके हैं, मतलब किसी ने अगर AIIMS से नर्सिंग करी है, आप उनसे कॉन्टैक्ट करिए सोशल मीडिया के थ्रू, या फिर उनसे आप पर्सनली भी कांटेक्ट कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम पर। तो उनसे कांटेक्ट करिए, उनके बारे में जानिए, उन, उनसे पूछिए कि किस तरीके का जॉब और स्कोप है। इसके अलावा आप BDS के डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं, उनसे जाकर के बात कर सकते हैं और उनसे डिस्कस कर सकते हैं कि आपको कौन सा ऑप्शन चूज़ करना चाहिए। आई होप सो आपको वीडियो यूजफुल लगा हो। Thank you so much for watching the video and I will meet you in the next video.